यह साबुन भगवा कलरका है.. इस साबुन से देश KLANGलो नहीं हुँ आधा है..टो आध्मी कहा कहा लगाता है..। कि अनबक्त आपकी इससे बहव्ना आहात हो रही है? बताईये! मुझे जवाब दीजिए, पद्धरकार मौदं आ आप सरे पूछ रहा हु. ने ने आपको सुनातों पहले सुनिये मोधी जी खुद कह रहे हैं कि मैं पठान का बच्चा हूँ और आप लोग पठान का विरोज कर नहीं कि विद्धक्ट और परचार हो रहा है तब कोई दिक्कत और कोई आपति किसी को नहीं है मनोज तिवारी डांस कर रहे हैं तब किसी को कोई आपत्ती नहीं है निरावव डांस कर रहे हैं किसी को कोई आपत्ती नहीं है गंगना रनावट डांस कर रहे हैं किसी को कोई आपत्ती नहीं है लेकिन अगर सारुक खान कोई मूवी को रिलीज करते हैं तो आप यह सोचे ना यह आप बाइकार्ट गेंग बाइकार्ट गेंग आकर एक्टिव हो जाती है हर चीज में बाइकार्ट बाइकार्ट करना यह लोग शुरू कर देते हैं हर चीज का बाइकार्ट चीज पहले से आई नहीं पहले से शुरू जाते हैं पथान मुभी को उसका बाइकार्ट करना है इसलिए मैं तो देखूंगा जरूर जाके देखूंगा रोकले कोई लोग का उद्देश से आप लोग के आपको ले कर आपको पठान का विरोद करने में लग रहे हैं दूसरी बात ये कि जो कलरों को कर आपकी भावनाएं आहात हो जाती हैं रंगों को लेकर आपको दर्द और तकलीफ हो जाती है आज कुछ बहुत सारी चीजे मेरे पास में ऐसी हैं जिनको लेकर मैं one by one करके एक एक करके चर्चा करूँगा पहले आप लोग मेरे को देख चुके होंगे कि मैंने किस प्रकार से कंगना रनावत की फोटो दिखाई की हाथ में दारू लेकर और भगवा कलर की ड्रेस पेन रखी थी उन्होंने तो क्या भगवा का अपमान नहीं हो था यह भी मैंने आपसे पूछा था मनोश दिवारी की वीडियो आपको दिखा कर मैंने आपसे पूछा था रभी किसन की वीडियो दिखा कर मैंने आपसे पूछा था निरववा की वीडियो दिखा कर मैंने आपसे पूछा था कि किस प्रकार से यह लोग भगवा पहना कर महिला के साथ में किस प्रकार की साबुन भगवा कलरका है अब साबून से देश के तमाम रोग नाते हैं अब इस के नाम तो नहीं बोलो लेकिंगे तेस के तमाम लोग नाते हैं बहुत भिक्ता भी ए ठीक है तो अभी साबून को आदमी कहां लगाता है किसी जगह पर लगाता है तो क्या अनवक्तों आपकी किससे भावना आहात हो रही है बताइए मुझे जवाब दीजिए पत्रकार महुदर मैं आपसे भी पूछ रहा हूं नहीं नहीं इससे आपकी भावना आहात हो रही है तो इसको अश्लील जगह पे लगाते तो आपकी भावना आहात हो रही है इससे मैं कहता हूं सुलिजे मेर इस साबुन से मैं यह शो करना चाहता हूं कि देश के अंदर बहुत सारी कीजे ऐसी हैं जो केसरिया कलर में विखते हैं अब आपको बता दू सबसे बड़ा उधारण अक्से कुमार आपने उनकी फिलम देखियोगी भूल भूलया आप यह कह रही है ना साधी प्रग्या ठाक पर समझाना चाता हूं देश के कालून के लिहाद से देश के संविधान के लिहाद से आपको कुछ चीजे समझाना चाता हूं और बताना चाता हूं असल में सरकार का उद्देश्य आप लोगों को महरा बनाना है सरकार का उद्देश्य देश के अंदर अवश्यक चीजों स आपका ध्यान हटा कर कहीं और डायवर्ड करना है जैसे अभी मुद्दा चाइना का चल रहा है तो सरकार आप लोगों से ध्यान हटा कर चाइना के मुद्दे को जो है डायवर्ड कर रही है किस और पथान मूवी की बाई-काट की और अभी ये मूवी जो है 25 जनवरी के आसपास रिलीज होने वाली है ठीक है तो अभी तो दिसंबर चल रहा है न्यूस चैनल वालों का एक डेड़ महीने का कोठा पूरा हो गया है पठान मूवी को लेकर डेली चार एनलिस्ट बैठते हैं सबसे पहली बात तो ये कि आपकी भावना को आहात पहुची है तो सरकार आपकी है यानि BJP की सरकार है जो तमाम लोग बड़े-बड़े दल कोई कह रहा है मैं इस हिंदू से ना कहूं कोई कह रहा है मैं उस हिंदू से ना कहूं और साजवी प्रग्या ठाकुल भी जो सामने से आकर बोल रही है कि अगर आप हिंदू है तो इस फिलम को ना देखे सेंसर बोड क्या जख मरा रहा है देश के प्रधान मंतरी क्या कर रहे है देश के राष्ट्य पती को चिठ्थी लिखी जाए कि अगर इस प्रकार की फिलम से या किसी भी चीज से किसी की भावना को आहत हो रहा है तो आप सेंसर बोड को क्यों नहीं बोलते दूसरी बात यह है कि एक चिठ्थी बनाकर एक लंबी चिठ्थी बनाकर थमा दी जाए बॉलिवूड के हाथ में सेंसर बोड के हाथ में कि भाईया इस इस कलर के कोई कपड़े ना पहने और इन कलरों का कहीं प्रियोग ना किया जाए सुनीजे मुझे आज कम्पलीट करने दीजे गुटका सबसे गंदी चीज आप मानते हैं अब सुनीजे माउट कैंसर सिर्फ इंडिया में पाया जाता है अब सुनिए आ जाता है गुटके के अंदर केसरिया शब्द का प्रियोग के आता है विमल का एड़ देखा ओगा आपने हाणा विमल जिसमें डूब रहा है केसरिया करके पूरा एड दिखाया जाता है, मतलब अब केसरिया करके गुटके का परचार हो रहा है, तब कोई दिक्कत और कोई आपत्ती किसी को नहीं है, मनोस्तिवारी डांस कर रहे हैं, तब किसी को कोई आपत्ती नहीं है, निरवुए डांस कर रहे हैं, किसी को कोई आप कोई movie को release करते हैं तो आप यह सmeal शुरू करते हैं और यह लोग यह कर रहे हैं से देश को कोई फैदा है आप मुझे यह भताई कि दूसरी बद यह जिस की इस मड़ी चाहिए वो फिलम बड़ी तेजी से वो चाहें आपके थेटर्स हो चाहें आपके मॉल्स हो उन्पर बड़ी तेजी से बहुत ज्यादा कमाई करती है लोग देखते हैं कि आखिर इसमें ऐसा है क्या तो आप तो खुद खड़े ओकर सामने से प्रमोशन कर रहे हैं दूसरी बात यह कि स देख से आप लोग के ध्यान को भटकाना है इन लोग का उदेख से आपके बच्चों को सिक्षा से हटाना है अभी चाइना का इतना बड़ा मुद्दा चल रहा है भारत देश का रुपिया दिन पर ती दिन नीचे गिरता जा रहा है सरकार इन सवालों का जवाब नहीं दे और भी बहुत सारे आपति जनक शब लिखते हैं तो यह जो आप गालियां लिखते हैं यह किसी हिंदु धरम के वेक्ति की पहचान नहीं हो सकती है हमारा धरम अतिती देव भवा सिखाता है हमारा धरम वसुदेव कुटुमबकम सिखाता है हमारा धरम भूके को रोटी और प्यासे को पानी पीलाना सिखाता है, हमारे धरम में किसी की माता को, किसी के पिता को, किसी की बहन को गाली देना या उसके लिए अपत्ति जनक सब्दों का प्रियोग करना, ये मेरा धरम नहीं सिखाता है, ये तो पता नहीं कौन से धरम के लोग हैं, जो कमेंट में अपने मा गिया ठाकुर ने जब रामदेव अश्लील रामदेव पौने दो आखवाला काना रामदेव बिजनस्मेन रामदेव बहुत सारे नाम है इस रामदेव के या फिर सल्वार पैन के भागने वाला रामदेव जब एक statement देता है महराश्ट के अंदर जिस statement को देने के दौरान उस मुझे तो महिलाएं बिना वस्त्रके भी अच्छी लगती है। तब तो साद्वी प्रगिया ठाकुर सामने आकर नहीं बोली कि भाईया कोई भी व्यक्ति रामदेब का समान ना खरीदे। परपंजली का प्रोडेक्ट ना खरीदे। क्योंकि इसने महिलाओं के लिए ऐसे सब्दों का प्रियोग किया है। जब देश की राजधानी में एक बेटी के ओपर एसिड और तेजाब गिरता है। तब साद्वी प्रगिया ठाकुर सामने आकर नहीं बोलती है। कि भाईया कोई भी व्रक्ति जो है वो एसिड तेजाब के लिए मैं कमपनियों के ओपर केस करूँगी। जहां से वो आया है एसिड तेजाब ऑनलाइन मंगाया गिया मैं उनके ओपर केस करूँगी। यह मैं महिला आयों को चिठ्ठी लिखूँगी। नहीं बोली ना तो ऐसे मामलों पर साधवी प्रग्या ठाकुर नहीं बोलती है। लेकिन जहां हिंदू और मुसल्मान को कनेक्ट करना होता है वहां यह तुरंत बोलती है। नहीं धर्म की रक्षा के लिए। आंदर आपको धर्म धर्म की रक्षऑ के लिए। adore भूर्य देहा है। तुर्यक्री द्रयेस किसी ने अप मुझे बता हाटू घूंट करके दिखा दूगा कोई दिक्कत वाली बात नहीं है कि आप लोग सोचें दूसरी बात यह एक चीज में आपको दिखाता है जो आपने देखी नहीं होगी अब मनोश्तिवारी जी का गाना है बेबी बीर पीके नाचे लू चम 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 आपको याद होगा यह मनोश्तिवारी का गाना है अब इस मन सब्सक्राइब के आप मान कों कॉन कर रहें निरवव हैं यह दो निरवव की तो वीडियो में मैं पहले दिखा शुका हूं एक बार और आपको दिखाता हूं यह देखिये credible की гру यह द में मैं इसने भगवा पहन रखा कैसे असली डांस कर रहे हैं निरववा को कोई सरम नहीं है बताइए ना आप मुझे फिर अभी मैंने बात कर रहे थे हम लोग मनोस्तिवारी की तो मैं आपको मनोस्तिवारी जी की जो गाना है उनका बेबी बीयर पीके नाचेलू वह वाला गाना दि क्योंकि असल में इन लोगों का उद्देश से इस देश के अंदर हर चीज को हिंदू और मुसल्मान से जोड़ने का है क्योंकि जितना इस देश के अंदर हिंदू और मुसल्मान होता है उतना बोट भारतिया जनता पार्टी को मिलता है इसलिए भारतिया जनता पार्टी ज